राधे राधे दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे लक्ष्मी जी का आशीर्वाद व्यक्ति के जीवन में परेशानियों को कम करता है। लक्ष्मी जी को कैसे प्रसन्न किया जा सकता है, आइए हम आपको बताते हैं।
दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले।
दोस्तों, धन भौतिक जीवन में एक आवश्यक साधन बन चुका है। धन के बिना व्यक्ति का जीवन कठिनाइयों और दुखों से भर जाता है। कलयुग में लक्ष्मी जी को विशेष स्थान प्राप्त है। यही कारण है कि हर व्यक्ति जीवन में माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहता है। लक्ष्मी जी धन की देवी हैं। धन जीवन स्तर को बेहतर बनाने में विशेष भूमिका निभाता है। दोस्तों, यही कारण है कि व्यक्ति धन प्राप्ति की चाहत में बड़े से बड़ा जोखिम उठाने के लिए तैयार रहता है। यहाँ तक कि व्यक्ति सात समुद्र की यात्रा करने से नहीं घबराता है। दोस्तों, विद्वानों का यह भी मत है कि लक्ष्मी जी परिश्रम करने वाले व्यक्ति को अपना आशीर्वाद अवश्य प्रदान करती हैं। गीता के उपदेश में भी भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से यही कहते हैं कि परिश्रम ही सफलता को प्राप्त करने का एकमात्र मार्ग है। जो व्यक्ति जीवन में परिश्रम नहीं करता है उसे लक्ष्य की प्राप्ति में परेशानियों का सामना ही करना पड़ता है। यह भी कहना है विद्वानों का कि परिश्रम का कोई दूसरा विकल्प ही नहीं है। जीवन में यदि सफल होना है तो परिश्रम करना ही होगा। जो व्यक्ति इन बात को जान लेते हैं वे शीर्ष पर पहुंचते हैं और अपने कार्यों को दूसरों को आकर्षित करते हैं और प्रेरित भी करते हैं। ऐसे लोगों के पास धन की कोई कमी नहीं रहती है। जीवन में माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करनी है तो इन बातों को अपने जीवन में अवश्य ही उतार लें। दोस्तों, अनुशासन के महत्व को समझ लें। विद्वानों के अनुसार जो व्यक्ति अपने जीवन में अनुशासन नहीं लाता है उसके लिए सुख और आनंद सिर्फ कल्पना मात्र है। जीवन में सभी लक्ष्यों की प्राप्ति तभी संभव है जब व्यक्ति का जीवन अनुशासित होगा। जो व्यक्ति अनुशासन का पालन नहीं करता है सफलता उससे कोसों दूर रहती है। दोस्तों, गलत कार्यों से दूर रहें। चाणक्य के अनुसार व्यक्ति को सत्य के मार्ग पर चलकर सफलताओं को प्राप्त करना चाहिए। सच्चाई के मार्ग पर चलकर जो व्यक्ति सफलता प्राप्त करता है उसकी सफलता लंबे समय तक कायम रहती है।
ऐसे लोग दूसरों को भी प्रेरित करते हैं। ऐसे लोगों के पास मान सम्मान की कोई कमी नहीं रहती है और माता लक्ष्मी की कृपा उन पर और उनके परिवार पर सदैव बरसती रहती है। दोस्तों, माता लक्ष्मी को प्राप्त करने के लिए आपको परिश्रम, मेहनत दोनों करनी पड़ेगी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिएगा। आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है। मिलते हैं कुछ अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।